हेलो एवरीवन, आज मैं अपनी फेवरेट recipe बनाऊंगी और ये बहुत ही इजी, बहुत ही हेल्दी और ऑयल फ्री recipe है जो कोई भी बना के खा सकता है। ये मेरी इतनी फेवरेट है कि मैं इसको वीकली ट्वाइस या थ्राइस बना के खाती खाती हूँ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने कैबेज लिया है। कैबेज को मैंने अच्छे से ग्रेट करके उसमें सॉल्ट डाल के अच्छे से उसका मसाज किया। मसाज करके मैंने उसको 10 मिनट्स के लिए रख दिया। 10 मिनट्स के बाद उसका वाटर रिलीज़ हो गया। उसके बाद मैंने इसमें गाजर ग्रेट करी, कैरेट। उसको ग्रेट करने के बाद मैंने इसको मिक्स किया खूब अच्छे से। मिक्स करने के बाद मैंने फिर इसको 5 मिनट्स के लिए छोड़ दिया। ये बहुत ही टेस्टी होती है और ये नो टाइम recipe है। आप इसको कभी भी बना के खा सकते हो। ये इतनी फटाफट बनती है और इतनी हेल्दी होती है कि मोस्टली लोग इसे खाना पसंद करते हैं। आप इसको दो तरीके से खा सकते हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे खाना है। चलिए यहाँ अपनी वेजिटेबल को स्क्वीज़ कर लेते हैं। यहाँ हम अपनी वेजीज को बहुत ही अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। स्क्वीज़ करने के बाद उसको हम लोग दूसरे बाउल में डिश आउट करेंगे और आगे का प्रोसेस देखेंगे कि आगे क्या करना है। देखिए खूब अच्छे से स्क्वीज़ करिए कि ताकि इसका सारा पानी रिलीज़ हो जाए और हमारा जो भी बनेगा रैप या रोल वो सॉगी ना हो। यहाँ मैंने अनियन ऐड करी है, कैप्सिकम ऐड किया है और चॉप्ड गार्लिक ऐड किया है, फाइनली ब्लैक पेपर ऐड किया है और मैंने गार्लिक चटनी मैंने ख़ुद घर की बनाई हुई होममेड वो ऐड करी है। वो आप मेरी recipe देख सकते हैं, मैंने ऑलरेडी अपलोड करी हुई है। यहाँ मैंने rice paper लिया है। rice paper में मैंने स्टफिंग को रखी है। आप कोई भी स्टफिंग अपने मर्ज़ी से बना सकते हो, बट ये स्टफिंग बेस्ट होती है क्योंकि इसमें कोई ऑयल नहीं होता और हेल्दी भी होती है। तो आपने ये ऐसे करना है कि इसको rice paper को थोड़ा सा गीला करेंगे। गीला करने के बाद इसको ऐसे प्लेस करके स्टफिंग को इस पर रोल बना के रख लेंगे। मैं इसे फ्राई नहीं करूँगी, मैं इसे एयर फ्राई करूँगी विदाउट ऑयल। अगर आप फ्राई करना चाहो तो ये आराम से फ्राई भी हो जाती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप एयर फ्राई करके ट्राई करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए इस तरह सारे rolls बना के इसको हम लोग ट्रे पे सेट कर लेंगे। देखिए हमारे रैप्स या रोल बन चुके हैं। अब मैं इसको एयर फ्राई करूँगी और ये देखिए एयर फ्रायर होके आ गए। ये ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें, 5 to 7 minutes लगते हैं। It is super crispy, it is super crispy. आपको इतना अच्छा लगेगा, you will love it. इसको मैंने डिवाइड किया 2 पीसेज में और इसको मैं शेज़वान चटनी के साथ जो मैंने घर में बनाई हुई है, it's a homemade चटनी, आप मेरे चैनल पे जाके उसको देख सकते हैं। मैंने कई तरह की चटनी डाली हुई है, उसमें से शेज़वान चटनी भी बहुत ही टेस्टी है। आप उसको मेरे चैनल पे देख सकते हैं और इस recipe के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। This is not fried, this is only air fry. और खाइए और एंजॉय करिए। Thank you. Wait for my next video. Till then bye bye, take care.